थाना हरपूर बुधहत के ग्राम मतहौली निवासी यूम ग्राम सभाची करिया नाथ सिंग के ग्राम प्रधान 31 वर्षी सिवजी यादों ने फासी लगा कर आत्महत्या कर ली आत्महत्या की सूशना मिलते ही परिवार सहित शेटर में कोहराम मच गया बीती रात गाउं के ही बर्थडी पार्टी से आये ग्राम प्रधान अपने कमरे में सोनी चले गए फिर सुभा ग्राम प्रधान सिवजी यादों को फासी पर लटकते देख परिजन आवाक रहे गए सूशना जंगल के आग की तरह शेटर में फैल गई भारी भीड इकतर हो गई वहीं सूशना पाकर मौके पर शेटरदिकारी खचनी सहित हरपूर बुदहट थाने के पुलिस मौके पर पहुच गए और चार्च में जुट गए पुलिस ने शव को कबजे में लेकर पोस्ट मौटम को भेज दिया है परिजन के अनुसार रात किसी के फोन आने की वज़े से परिशान थे किसी बात पर गाली गलोज की बात भी सामने आई है फिलहाल हरपूर बुधहट पुलिस मौतक ग्राम प्रधान सिवजी यादव के मौवाइल को अपने कबजे में लेकर जाच में जुट गई है मिली जानकारी के अनुसार हरपूर बुधहट थाना छेटर के ग्राम सभा मतौली निवासे सिर्जी यादो ग्राम प्रधान चिकरिया नात सिंग बीती रात किसी बात को लेकर परिशान थे देर रात गाउं के बर्थडे पार्टी से आने के बाद अपने कमरे में फासी लगा कर आत्मत्या कर लिये सुभा देर तक ना उटने के बाद परिवार को चिंता हुई बाहर रोशन दान से देखा तो कुंडी से लटकते शो को देख कोहराम मच गया गाउं के युवा प्रधान को परिवार ही नहीं पुरा गाउं खो दिया मौत का कारण अभी सपस्ट नहीं हो सका है लेकिन दबे जुआन में उधारी वा गाउं में किये गए कारे में भुकता ना हो पाने से कर्ज देने वालों सहित कई बिंदू पर पुलिस मुबाइल के आधार पर जार्च में जुट गई है छेत्रा दिकारी खजनी अनिल कुमार सिंग ने बताया कि ग्राम प्रधान में लंसार वेक्ती थे ग्राम प्रधान शिवजी यादो चार भाई थे एक भाई बैंककॉक, दुबाई और एक भाई डायल 112 में संदकभी नगर में कारे रथ है उनका छे वर्स का छोटा लड़का है घर पहुशने के बाद से ही ग्राम प्रधान अंदर से दर्वाजा बंद किये हुए थे दर्वाजे को तोड़ कर लाश को नीचे उतार गया ग्राम प्रधान सिवजी यादो के शरीर पर कहीं भी किसी प्रकार के चोट खरोज नहीं पाये गया है किन कारणों से ग्राम प्रधान ने आत्मत्या किया है यह जाज का विशे है जाज होने के बाद ही पता चल पाएगा फिलहाल हर्प और बुधर थाने के पुलिस ने शो को पोस्मॉर्टम के लिए भेज कर आगे की विदिक कारवाई में जुटी है